Hello friends, welcome to Goyala classes. आज हम बात करने वाले हैं कुछ करंट अफेयर की इवेंट के बारे में। देखिए, हमारे देश के अंदर सबसे पहली जो हाइड्रोजन बस है वो लॉन्च कर दी गई है और ये करंट अफेयर की जो न्यूज़ है ये आपकी Leh से संबंधित है। Leh के अंदर जैसे कि आप जानते हैं, जम्मू एंड कश्मीर का जो स्टेट स्टेटहुड का जो दर्जा था उसको हटा दिया गया था आर्टिकल 370 हटाने के बाद। तो अब वहाँ पर जो Leh और Ladakh वाली जो डिवीजन है, वहाँ पर यूटी वाला जो क्षेत्र है Ladakh वाला, वहीं पर Leh आपका टाउन है, वहाँ पर आपकी जो देश की, भारत की सबसे पहली फर्स्ट हाइड्रोजन बस जो है वो पहुंचाई गई है। और ये जो हाइड्रोजन बस का काम किया गया है इसलिए किया गया है ताकि जो आपका Ladakh वाला रीजन है, जैसे कि आप जानते होंगे Ladakh हमारा कोल्ड डेजर्ट है, भारत के अंदर एकमात्र जो आपका कोल्ड डेजर्ट वाला जो हिस्सा है वो Ladakh वाला हिस्सा है और लाहौल स्पीति जो हिमाचल के अंदर आता है वो वाला क्षेत्र है। तो वहाँ पर उस एरिया को, क्योंकि बहुत सारे टूरिस्ट वहाँ पर जाते हैं, तो उसकी वजह से बहुत सारा जो कार्बन उत्सर्जन है, मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रिलीज होती है व्हीकल्स के थ्रू। तो वैसे भी सरकार की तरफ से कोशिश की जा रही है कि जो आपकी ग्रीन एनर्जी है उसको प्रमोट किया जाए, चाहे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के थ्रू। हिमाचल गवर्नमेंट भी बहुत सारे ऐसे काम कर रही है जिसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो है, इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ, उनको एक स्पेशल सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी रजिस्ट्रेशन फीस के अंदर, और उसके अलावा जो बसेज है वो भी इलेक्ट्रिसिटी पर चलाई जाए। लेकिन Ladakh की अगर मैं बात करूं तो वहां पर भी यही इसी तरह के कुछ इनिशिएटिव स्टार्ट करने के लिए आपकी ये फर्स्ट हाइड्रोजन बस जो है वो स्टार्ट की गई है, ताकि जो Ladakh है उसको कार्बन न्यूट्रल बनाया जाए। कार्बन न्यूट्रल का मतलब ये है कि जो भी वहाँ पे ट्रांसपोर्ट चलेंगे, व्हीकल चलेंगे, उनसे कम, कम से कम उनसे कम से कम जो कार्बन डाइऑक्साइड है रिलीज हो और जो Ladakh है वहाँ के जो क्लाइमेट है उसको प्रिजर्व किया जा सके। NTPC एक आपकी ऑर्गेनाइजेशन है जो इन सब चीज़ों के ऊपर काम करती हैं। आगे हम इसके बारे में स्टडी करेंगे। Is a setting up a hydrogen fuelling station. अब देखिए, पहली हाइड्रोजन बस वहां पे स्टार्ट कर दी गई है, अब उसकी रिफ्यूलिंग की भी जरूरत पड़ेगी, दोबारा उसे फ्यूल करने की जरूरत पड़ेगी, तो वहां पर hydrogen fueling station भी आपका स्टार्ट किया गया है। Solar plant and providing five fuel cell buses for opening on intracity route. अब ये आपका जो इंट्रासिटी मतलब एक सिटी से दूसरी सिटी तक जाने के बीच में ये लॉन्ग डिस्टेंस पे जो बसेज हैं वो स्टार्ट की गई है और ऐसा भारत में पहली बार देखने को मिला है। ऐसा नहीं है कि हाइड्रोजन बस वाला कंसेप्ट बिल्कुल नया है, तो ये इससे पहले दिल्ली के अंदर भी इंप्लीमेंट करने की कोशिश की गई थी, लेकिन वहां पर हाइड्रोजन प्लस सीएनजी के साथ बस को रन करने की कोशिश की गई थी जो कि सक्सेसफुल नहीं हुआ था। खैर, अभी यहाँ पर कंप्लीटली हाइड्रोजन पर जो बस है वो रन करेगी और ये Ladakh के अंदर Leh में हमें देखने को मिल रहा है। The first hydrogen bus reached Leh on the 17 अगस्त 2023। तो सतारह अगस्त की बात है ये, उस टाइम पर जो फर्स्ट हाइड्रोजन बस जो है वो Leh के हिस्से में पहुंची थी। और ये जो प्रोसेस स्टार्ट किया गया है ये तीन मंथ का एक लॉन्ग ट्रायल था जिसके अंदर फील्ड को देखा गया कि मतलब जो रास्ते हैं वो किस तरह से हैं, रोड वर्दीनेस टेस्ट किया गया कि क्या ये बस उन रोड पर, उन चढ़ाई पर जो है, क्योंकि वहां पर ऑक्सीजन की भी कमी होती है, तो वहाँ पर ये जो वर, बस है वो वर्क कर पाएगी या नहीं, और अदर जो स्टैट्यूटरी प्रोसीजर्स है उन सबको देखा गया। उसके बाद ये आपकी हाइड्रोजन बस जो है पब्लिक रोड पे रन करने के लिए स्टार्ट कर दी गई है। कुछ इस तरह से ये आपकी हाइड्रोजन बस जो है वो नजर आती है। अभी आप अगर देखेंगे जैसे कि सतारह तारीख से स्टार्ट हो गया तो Leh में ये बस जो है वो रन करेगी। अब देखिए अगर बात करें हाइड्रोजन बस, ये हाइड्रोजन फ्यूल किस तरह से काम करता है। hydrogen fuel cells होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। इन शॉर्ट अगर हम समझे तो ये जो बस होगी ये रन तो इलेक्ट्रिसिटी पे करेगी, लेकिन जो वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा रही है वो हाइड्रोजन के थ्रू की जा रही है। तो हाइड्रोजन सेल्स होंगे वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेंगे, और वो कैसे करेंगे, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रिएक्शन होगा उनका रिएक्शन होगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का। अब मैंने इसीलिए लेक्चर के अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था क्योंकि वहाँ पे ऑक्सीजन की भी कमी होती है तो वो चीज़ चेक करनी ज़रूरी थी। तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रिएक्शन होगा और उसके बाद क्या होगा, उससे इलेक्ट्रिसिटी जो है वो प्रोड्यूस की जाएगी, और इसका जो बाय प्रोडक्ट है वो वाटर है। मतलब कि इसके थ्रू जो आपकी हाइड्रोजन के थ्रू और वाटर के रिएक्शन के थ्रू जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा रही है उससे आपकी कार्बन डाइऑक्साइड या फिर अदर गैसेज जो है वो रिलीज नहीं होती हैं। तो ये एक ग्रीन एनर्जी की तरफ हमारा फोकस है। और उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होने के बाद उसी इलेक्ट्रिसिटी से जो है बस जो है उसको सोर्स मिलेगी, पावर सोर्स मिलेगी और वैसे वो रन करेगी। अब बात की जाए कि पूरे विश्व में क्या हाइड्रोजन के ऊपर बस रन करने वाला भारत एकमात्र आपका देश है, तो ऐसा नहीं है। बहुत सारी कंट्रीज हैं ऐसी जो ऐसा कर चुकी है ऑलरेडी, लेकिन हाँ हम यूँ कहेंगे कि मैक्सिमम जो कंट्रीज हैं वहाँ पर अभी इलेक्ट्रिसिटी या फिर उसका कोई ना कोई दूसरा और मीडियम, जैसे कि मान लीजिए सीएनजी के थ्रू या हाइड्रोजन के थ्रू, इन सब चीज़ों के थ्रू जो बसेस को रन करने का काम किया जा रहा है। और इस दिशा में अगर हम बात करें तो चाइना सबसे आगे नजर आता है। 2020 के डाटा की अगर हम बात करें तो लगभग जो चाइना है वो 93.7% जो वर्ल्ड के अंदर जो हाइड्रोजन बसेस जो चल रही हैं उनको चाइना के अंदर ही रन किया जा रहा है। तो ये आपके लिए एक इम्पोर्टेंट चीज़ थी, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आगे अगर बात करें, हमारे Goyala Classes की तरफ से कई कोर्सेज जो है वो लॉन्च किए गए हैं स्टेट पीसीएस को ध्यान में रखते हुए, जैसे कि एचसीएस का कोर्स हमारे पास चल रहा है 2024 के लिए, आरएएस का प्रीलिम क्रैश कोर्स चल रहा है। तो अगर आप भी किसी स्टेट पीसीएस की एग्जाम की तैयारी चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं जो कि Goyala Classes डॉट कॉम के नाम से अवेलेबल है। आपको वहां पर सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल जाएगी। आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही है, धन्यवाद।